Welcome back guys, आज की इस वाली वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं BGMI के अंदर आने वाला नया क्लासिक क्रेट की लीक्स। Because अभी जो क्लासिक क्रेट चल रहा है ये बहुत ही जल्दी चला जाएगा BGMI के अंदर से। तो सभी प्लेयर पूछ रहे थे कमेंट करके नेक्स्ट क्लासिक क्रेट के अंदर कैसा कैसे रिवॉर्ड आने वाले हैं उसकी लीक्स दिखाओ, तो कंफर्म लीक्स दिखाने वाला हूं इस वीडियो में। कंटिन्यू वीडियो को देखते रहिएगा। साथ ही साथ गाइस BGMI के अंदर हमें बहुत ही जल्दी Anniversary Crate देखने को मिलने वाला है, जिसके अंदर the mummy M four sixteen और साथ ही साथ फायर मम्मी Ultimate Set देखने को मिलेगा, जिसकी लेटेस्ट लीक्स निकल कर आई है। और इस Anniversary Crate की रिलीज डेट के बारे में भी बात करेंगे, BGMI में कब आ रही है ये वाली Anniversary Crate. साथ ही साथ Next Ultimate Set की भी लीक्स देखेंगे और भी काफी सारी चीजें हैं जो आपको दिखाना है, नई नई चीजें निकल कर जो आई है। तो आप लोग बस क्या करिएगा ना, वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा बिना स्किप। बाकी गाइस आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार इस वीडियो का लाइक है मैं 200 लाइक का, तो यार सभी के सभी भाई लोग लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा BGMI से रिलेटेड जेन्युइन कंटेंट देखने के लिए। सबसे पहले गाइस मैं आपको दिखाता हूं BGMI के अंदर जो Next Ultimate Set आने वाला है उसका ट्रेलर और उसके अंदर आने वाले सारे के सारे रिवॉर्ड, और उसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट क्लासिक क्रेट की लीक्स। फिलहाल में आप इस Ultimate Set जो आने वाला है BGMI के अंदर इसका ट्रेलर एंजॉय करिए। तो गाइस ये है BGMI के अंदर आने वाला Next Ultimate Set. इसके अंदर सारे के सारे जो रिवॉर्ड आ रहे हैं, चलिए मैं थ्री डी टेक्सचर के साथ में दिखा रहा हूं। सबसे पहले ये हेडगियर देख लीजिए आप लोग, काफी ज्यादा औसम लग रहा है। और इसके बाद जो आउटफिट है ना भाई साहब, ये देखो, इसके ऊपर मैंने टैप किया और टैप करते ही इसका जो इमोट है ना भाई, एक्सक्लूसिव इमोट काफी ज्यादा अमेजिंग लगता है। जैसा कि गाइस आप लोग देख पा रहे हो भाई, ये जो Ultimate Set है ना, इसका जो इमोट है ये मेरे को सबसे ज्यादा खास लगा। बाकी गाइस आपको ये Ultimate Set थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो एक लाइक वीडियो को जरूर कर दीजिएगा। इसके अलावा गाइस यहाँ पर हमें देखने को मिलता है backpack, lobby, mythic emote, glider, gun skin, grenade की स्किन, अवतार फ्रेम, सारी चीजें मैं आपको एक एक करके डिस्प्ले पे दिखा रहा हूं। तो यार आप लोग बस पेशेंस से वीडियो को देखते रहिएगा, कहीं से स्किप मत करिएगा। और वीडियो में आगे चल के इंपॉर्टेंट लीक्स भी दिखाने वाला हूं, जैसे कि क्लासिक क्रेट कब आएगा, उसके अंदर क्या क्या रिवॉर्ड आएगा, साथ ही साथ जो Anniversary Crate है जिसके अंदर काफी तगड़े तगड़े आइटम आने वाले हैं उसकी रिलीज डेट के बारे में भी बात करेंगे और उसके अंदर क्या क्या रिवॉर्ड आ रहा है उसके बारे में भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो थोड़ा सा रुकिएगा आप लोग जरूर। बाकी गाइस फिलहाल में ये Ultimate Set चारों तरफ से आप लोग देख सकते हो, क्या ही कमाल का लग रहा है। वैसे जब ये Ultimate Set का क्रेट आएगा तो उसकी ओपनिंग हम वगैरह हम लोग जरूर करेंगे। आप लोग उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे जरूर करके रखिएगा। फिलहाल में ये दूसरा इमोट आप लोग देख सकते हो, ये इमोट भी काफी ज्यादा शानदार लग रहा है। ये देखो भाई लटक कर आता है और नीचे सीधा मतलब कूद जाता है, तो ये इमोट भी काफी ज्यादा शानदार और अमेजिंग सा लगता है। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पर देखो, इसके ऊपर का जो हेडगियर है ना वो ब्लिंक कर रहा है, मतलब इधर उधर रंग कलर में ब्लिंक कर रहा है। बाकी इसका हेडगियर, ये कैसा हेडगियर है भाई, ओ भाई साहब, इसका जो बाल वगैरह है काफी अलग अलग तरह का दिख रहा है, जो कि और भी ज्यादा औसम लगता है। बाकी दोस्तों ये वाला इमोट एक बार आप लोग चेकआउट करो, ये जो इमोट है ना भाई साहब काफी ज्यादा अमेजिंग लगता है, देख सकते हो गाइस, पूरा रोबोटिक जैसा इमोट लगता है। डिस्प्ले पर ये पूरा इधर उधर मतलब खींच खींच करते रहता है। और हाँ गाइस ये देखो आप लोग बैकपैक, जो इस अल्टीमेट क्रेट के अंदर जो बैकपैक आ रहा है ना, बैकपैक तो भाई काफी ज्यादा कमाल का लग रहा है। Level one, level two, level three आप लोग सारे के सारे लेवल देख सकते हो। इसके अलावा गाइस यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा ग्लाइडर। अब गाइस ग्लाइडर कैसा होगा वो मैं आपको चलिए दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो गाइस ये ग्लाइडर हमें देखने को मिलेगा इस Ultimate Set के साथ में। और भाई साहब ये ग्लाइडर तो काफी अलग लेवल का लग रहा है गाइज, भाई देख सकते हो गाइज ये ग्लाइडर तो काफी अमेजिंग सा लग रहा है। बाकी आपको ये ग्लाइडर कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। लगता है ऐसा है ना इसके आगे कोई प्लेयर आ जाएगा तो पूरा चीरते फाड़ते हुए चला जाएगा, उतर जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। लेकिन हाँ ये ग्लाइडर है काफी ज्यादा औसम। साथ ही साथ गाइज ग्लाइडर के साथ में ये जो मिथिक लॉबी है ना भाई साहब, क्या ही इसके अंदर लाइटिंग वाइटिंग दिखाई देती है। जो मिथिक लॉबी है ना इसका तो मैं दीवाना हो गया। बाकी आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों यार वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और दो सौ लाइक एम जरूर कंप्लीट करवा दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे जरूर कर लीजिएगा BGMI से रिलेटेड ऐसी इंटरेस्टिंग और जेन्युइन वीडियो को देखने के लिए। फिलहाल में गाइज ये ग्रेनेड की स्किन आप लोग देख सकते हो, जो कि उतना ज्यादा मेरे को अच्छा नहीं लगा। आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट में बताइएगा। इसके बाद अवतार और अवतार फ्रेम जो कि मुझे ठीक लगा। मोल्टोव की स्किन भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, शायद दिखा दिया हूँ। ये है पी नाइन्टी की अपग्रेडेबल गन जो कि हमें इस Ultimate Set के अंदर देखने को मिलेगा। बाकी इसका हिट इफेक्ट, एलिमिनेशन ब्रॉडकास्ट, चलिए एक एक करके वो सारी चीज़ें देख लेते हैं। एलिमिनेशन ब्रॉडकास्ट इसका काफ़ी ज़्यादा मेरे को अच्छा लगा, सही बता रहा हूँ गाइज। लूट क्रेट आप लोग देख सकते हो भाई, काफ़ी अलग लेवल का लग रहा है लूट क्रेट। तो गाइज ये है Ultimate Set. और गाइज अब बात करते हैं इसकी रिलीज डेट के बारे में। तो गाइज ये Ultimate Set हमें देखने को मिलेगा BGMI के अंदर सात जुलाई को। यस गाइज यहाँ आपने बिल्कुल सही सुना, सात जुलाई को ये Ultimate Set हमें BGMI के अंदर देखने को मिल जाएगा। और उस वक्त आप चाहो तो इसे ले सकते हो, निकाल सकते हो। लेकिन हाँ उस दिन जब आएगा ना ये Ultimate Set तो भाई मैं क्रेट ओपनिंग करूंगा और वीडियो आपको दिखाऊंगा, मजा आएगा आपको, तो वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा। फिलहाल में हम लोग देखते हैं 3.3 अपडेट के कुछ लीक्स, जैसा कि थंबनेल में मैंने डाला था। तो गाइज आप लोग यहाँ पर फर्स्ट लॉबी देख सकते हो, 3.3 अपडेट जो आने वाला है ना उसका फर्स्ट लॉबी कुछ ऐसा रहेगा। उसके बाद सेकंड लॉबी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देख सकते हो। और सारी की सारी लॉबी जो है ना मिथिक लॉबी है, जो कि गाइज देख सकते हो आप लोग। ये वाला मिथिक लॉबी भी आप लोग देख लो, पीछे की साइड में पानी के अंदर मछलियां वगैरह दिखाई दे रही हैं। और अब ये वाला जो मिथिक लॉबी है ना भाई, काफ़ी खतरनाक लग रहा है। ऑक्टोपस इसके अंदर एनिमेट करता हुआ रहता है, हमेशा हिलते रहता है। नाव के ऊपर प्लेयर खड़ा हुआ है। तो भाई ये लॉबी काफ़ी अच्छी लगती है। और ये सारी की सारी लीक्स बीटा पबजी ग्लोबल के अंदर से निकाली गई है। तो गाइज काफ़ी मेहनत लगता है लीक्स निकालने में, तो यार लाइक एंड चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करके सपोर्ट दिखाइएगा। वैसे आप लोग अच्छा खासा सपोर्ट दिखा रहे हो तो भाई ऐसे ही आप लोग सपोर्ट बनाए रखिएगा। Thank you, आपका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं मैं। ऐसे ही आगे भी सपोर्ट आप लोग बनाए रखिएगा गाइज, लव you all. बाकी गाइज यहाँ पर अपकमिंग आउटफिट की लीक्स है जो हमें 3.3 अपडेट में देखने को मिलेगा, जिसमें से सबसे पहला आउटफिट ये है जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। उसके बाद ये वाला आउटफिट आप लोग देख सकते हो। उसके बाद गाइस ये पिंक कलर का हेडगियर देख सकते हो, और ये headgear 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 headgear, कितना ज़्यादा हेडगियर ये लोग देने वाले हैं भाई। उसके बाद ये वाला आउटफिट देख सकते हो भाई, कितना आउटफिट दिखाऊं मैं आपको, मतलब 3.3 अपडेट में ना जितने आउटफिट, जितने हेडगियर, जितने भी चश्मा वगैरह आने वाला है ना, वो सारी की सारी लीक्स यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब एक एक करके मैं सारा आपको दिखाने लगूँ ना गाइस, वीडियो बहुत ही ज़्यादा बड़ी हो जाएगी और मैं चाहता नहीं हूँ वीडियो बड़ी हो, छोटी सी छोटी वीडियो बनाऊँ और उसमें सारी इन्फॉर्मेशन आपको मैं दे दूँ। तो ये येलो वाला आउटफिट आपको कैसा लगा ये एक बार मेरे को आप कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। बाकी गाइज इसका हेडगियर, हो हो हो, हो भाई हेडगियर भाई गर्दन ही कट जा रहा है। नहीं नहीं, ये हेडगियर है, इस आउटफिट के साथ का ये हेडगियर है जो कि गोल्डन मैन है, गोल्डन मैन जैसा ये आउटफिट लग रहा है। उसके बाद गाइज ये हेडगियर देख सकते हो, ये हेडगियर देख सकते हो, ये आउटफिट देख सकते हो भाई, आउटफिट पे आउटफिट, गन स्किन पे गन स्किन, मतलब आने वाली है 3.3 अपडेट में। और 3.3 का जो अपडेट है ना भाई, रियली बता रहा हूँ, नेक्स्ट लेवल का होने वाला है। जब आप खेलोगे, एक्सपीरियंस करोगे ना, तब जाकर आपको फील होगा कि हाँ वाकई में अपडेट जो है 3.3 का है काफ़ी ज़्यादा कमाल का। बाकी गाइज आपको सबसे ज़्यादा बेहतरीन आउटफिट इनमें से कौन सा लगा कमेंट में बताइएगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्लासिक क्रेट के बारे में जो कि BGMI के अंदर आने वाला है। तो गाइज आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये यूजीआई की गन स्किन और ये हेलमेट की स्किन, साथ ही साथ ये वाला आउटफिट और ये मास्क, जिसके ऊपर यहाँ पर चांस चांस चार आइटम यहाँ पर कुल मिलाकर हैं। पहला तो यूजीआई की गन स्किन, दूसरा हेलमेट, तीसरा ये वाला आउटफिट और चौथा ये मास्क। ये चार आइटम हमें क्लासिक क्रेट के अंदर देखने को मिलेंगे BGMI के अंदर जो नया क्लासिक क्रेट आएगा उसके अंदर। बाकी ये पबजी ग्लोबल का क्लासिक क्रेट है जिसके अंदर mythic item, M four sixteen glacier, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है BGMI के अंदर। हालांकि ये नहीं देखने को मिलेगा क्लासिक क्रेट के अंदर ग्लेशियर वगैरह। हाँ सिर्फ ये नॉर्मल से जो चार आइटम है ना वो हमें सिर्फ देखने को मिलेंगे BGMI के अंदर। तो गाइज I hope आपका डाउट क्लियर हो गया होगा क्लासिक क्रेट से रिलेटेड। अब इस बात आता हूं मैं आपको Anniversary Crate के बारे में। ये आप लोग देखो, ये है मम्मी सेट जो कि फायर मम्मी सेट के नाम से जाना जा रहा है। ये हमें Anniversary Crate के अंदर देखने को मिलेगा और पबजी ऑफिशियल वालों ने, सॉरी BGMI ऑफिशियल वालों ने भी इसे कंफर्म कर दिया है कि Anniversary Crate में ये आने वाला है आउटफिट द मम्मी एम फोर या फिर मम्मी चार जो मम्मी सेट आने वाले हैं वो Anniversary क्रेट के अंदर आएंगे, जिसमें चार मम्मी सेट हमें देखने को मिलेगा। ये फायर मम्मी सेट भी उसी के अंदर आने वाला है। बाकी गाइज वीडियो खत्म होते होते आप लोग एक सरप्राइज देखते जाओ, ये जो ग्लाइडर है ना ये भी हमें 3.3 अपडेट में देखने को मिलेगा। बाकी इस वाली वीडियो को मैं यहीं पर एंड करना चाहूंगा, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।